Hi everyone, welcome back to my new blog. मेरे न्यू ब्लॉग में आप सभी का फिर से स्वागत है। तो आज मैं फिर से एक न्यू रेसिपी लेके आई हूँ। I hope मेरी आज की भी ये रेसिपी आप लोगों को पसंद आती है, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो अभी मैं रात रात में जो मैं काबुली चना को फूलने के लिए दी थी ना, तो उसको मैं अभी कुकर में डाल के बना छोला बनाने वाली हूँ। तो मैं बेसिकली मसालों, ज़्यादा मसाला मुझे भुनना ना पड़े <laughs> मतलब मैं जल्दी से बनाने की कोशिश कर रही हूँ ताकि जल्दी से बन जाए, क्योंकि मुझ, मैं हमेशा सोचती हूँ कि जल्दी जल्दी खाना बन जाए और टेस्टी भी बन जाए। तो मैं फाइनली आज सब कुछ को बिना मतलब बिना काटे पीटे <laughs> मैं बनाने वाली हूँ। तो अभी मैं नॉर्मल बड़े बड़े साइज़ के प्याज को काट काट कर डाल रही हूँ कुकर में। तो मैं अभी इसमें चने को भी डाल दी हूँ, काबुली चना को भी डाल दी हूँ और आलू को भी डाल दी हूँ और प्याज भी डाल दी हूँ। और इसमें मैं कुछ खड़े मसाले इस्तेमाल कर रही हूँ। तो खड़े मसाले में दो इलायची है, दो दालचीनी है, दो गोलकी है, काली मिर्च है और इसको मैं डाल दी हूँ। और इसमें मैं एक गिलास पानी डालूँगी और एक गिलास पानी में चाय की पानी भी डालूँगी, इसलिए मैं एक गिलास पानी डाल रही हूँ। तो अभी इसमें मैं एक गिलास पानी डाल के और अभी इसमें मैं आधे चम्मच नमक और आधा आधे से भी थोड़ा सा कम मैं हल्दी पाउडर डाली हूँ। और अभी गैस को ऑन करके इसमें मैं दो, एक चम्मच बड़, एक बड़े चम्मच से चाय को खौलाऊँगी और इसको मैं चने वाले कुकर में डाल के इसको फिर पकाऊँगी तो ऐसे मेरे दो गिलास पानी हो जाएगी। तो फाइनली मेरी चाय पक चुकी है, अच्छे से खोल चुकी है। तो मैं इसको भी चाय चाय की जो पानी है उसको मैं डाल रही हूँ आलू वाले चने वाले में। तो बेसिकली चन, आप चने मतलब चने की जो छिलका होती है ना, वो थोड़ा सा नरम हो जाएगी, वो खाने में थोड़ा जल्दी डाइजेस्ट हो जाएगी, पचेगी जल्दी, इस वजह से चाय की पत्ती डाली जाती है। और कुछ इसका <laughs> कोई इस्तेमाल नहीं है कि कलर वगैरह के लिए ये कुछ इसका इस्तेमाल नहीं है। बस काबुली चने की जो आप बोल सकते हैं छिलका होती है ना, वो थोड़ी सी डाइजेस्ट मतलब कम हो, जल्दी नहीं होती है, तो उसको न, नरम करने के लिए वो हार्ड होती है, नरम करने के लिए चाय की पत्ती डाली जाती है। तो मैं चाय भी बनाई थी, तो मैं चाय भी पी रही हूँ। तो किस किस को छोले ज़्यादा पसंद है? और छोले पसंद है लेकिन उतना मतलब मेहनत करना पसंद नहीं है, तो मुझे कमेंट में बताइएगा। तो अभी मैं मैदा सानने जा रही हूँ। तो आज मैं सोची कि kachori बना दूँ, क्योंकि छोले बन रही है तो भटूरा बनाती। तो भटूरा के लिए मैं, भटूरा के लिए मुझे दही चाहिए थी, तो वो अभी घर में दही नहीं जमी हुई है। और चौदह जनवरी के बाद मतलब अभी हम लोग मतलब जब जनवरी स्टार्ट हो जाती है ना, तो उसके बाद हम लोग दही नहीं खाते जब तक चौदह जनवरी जब तक नहीं हो जाती, क्योंकि दही चूड़ा हम लोग खाते हैं तो हम लोग चूड़ा भी नहीं खा खा सकते अभी इस वजह से। तो आप लोग मानते हैं या नहीं मानते हैं, मैं, हम लोग के यहाँ तो माना जाता है, तो हम लोग वैसे ही मानते हैं, दही नहीं खा सकते, गुड़ नहीं खा सकते, चूड़ा नहीं खा सकते जब तक हम लोग की चौदह जनवरी मकर संक्रांति ना हो जाए, क्योंकि मकर संक्रांति में ये सब होती है, तिल वगैरह कुछ नहीं खा सकते। इस वजह से मैं नहीं डाल रही हूँ, क्योंकि दही दही डालना ही पड़ता है ना, भटूरा बनाने के लिए दही डालना पड़ेगा इस वजह से। तो फाइनली आप लोग से बातें करते हुए मेरी मैदा भी अच्छे से मैं ऑयल में अच्छे से उसको मैश करके अच्छे से मिक्स कर चुकी हूँ और मैं फुटबॉल बना के खेलती हूँ। <laughs> तो मेरी मैदा को अब मैं सान ले रही हूँ। तो मैं बेसिकली थोड़े से गुनगुने पानी से मैदा को सान रही हूँ ताकि मैदा अच्छे से सन जाए, क्योंकि ठंडे पानी से थोड़ा सा ना हार्ड हो जाती है और गर्म पानी से थोड़े से सॉफ्ट बनती है। तो अभी मैं इसको मैदा को अच्छे से सान रही हूँ। सानने के बाद इसको मैं थोड़े से रेस्ट करने के लिए दस मिनट तक रेस्ट करने के लिए दे दूँगी। और मैदा को भी सानना भी बहुत हार्ड है और इसी बीच मेरा कुकर मुझे सीटी मार रहा है। तो बेसिकली मुझे कुकर को चार सीटी आने तक पकानी है काबुली चना को। तो अभी दो सीटी हो चुकी है और दो सीटी और पकानी है। तो इसी बीच मैं मैदा भी सान ली हूँ। तो इसको मैं थोड़े से ऑयल डालूँगी इसमें और ऑयल डाल के इसको मैं पाँच दस मिनट तक रेस्ट करने के लिए छोड़ दूँगी। तो इसमें मैं ऑयल लगा रही हूँ अभी। और किस किस को kachori पसंद है, मतलब kachori ऐसे कोई मटर डाल के kachori बनाते हैं, कोई सत्तू भर के kachori बनाते हैं। तो मैं वैसे भी kachori बनाती हूँ, तो मैं आज सिंपल kachori बना रही हूँ। तो आप लोग किस किस को सिंपल kachori पसंद है? मुझे सिंपल kachori पसंद है क्योंकि मेरे नाना घर में ना हमेशा मतलब मॉर्निंग के टाइम में नाश्ते में ना सिंपल kachori आती थी। तो हम लोग सिंपल kachori खाएँ तो हम लोग की, हम लोग को आदत हो चुका है ना तो सिंपल kachori खाने का। तो बेसिकली मैं सिंपल kachori ज़्यादा बनाना प्रेफर करती हूँ क्योंकि हम लोग बचपन से खाए हुए हैं, मेरी मम्मी पापा लोग भी खाए हुए हैं। तो बेसिकली आप लोग समझ सकते हैं कि बंगाल में, पश्चिम बंगाल में kachori ज़्यादा, और हम हम लोग जहाँ रहते हैं तो वहाँ kachori ज़्यादा बनती है। हर एक दुकान में, हर एक स्टॉल में आपको kachori देखने को मिलेगी। तो बंगाल में kachori ज़्यादा मिलती है, इसी वजह से हम लोग kachori ज़्यादा खाना पसंद करते हैं। तो सिंपल kachori जैसे मैं आज बना रही हूँ वैसे kachori बनती है। तो हम लोग को आदत है, इस वजह से हम लोग सिंपल kachori बनाते हैं। तभी फाइनली मैं ऑयल चेक कर रही हूँ कि ऑयल मेरी गर्म हुई है या नहीं। तो मेरी ऑयल गर्म हो चुकी है। तो अभी इसमें मैं kachori को डाल रही हूँ और मैं kachori बनाऊँगी। तो मैं थोड़ी सी फुली फुली kachori बनाऊँगी क्योंकि मैं इसको रेस्ट करने के लिए पाँच मिनट मतलब दस मिनट छोड़ दी थी। तो इसे दस मिनट रखने से ना मतलब मैदा अच्छे से फूल जाती है, पानी अच्छे से पानी को एब्जॉर्ब कर लेती है, इस वजह से अच्छी से फूली फूली kachori बनेगी। तो आप लोग भी एक बार ऐसा ही ट्राई कीजिए, सिंपल है, आसान है। आप लोग सिंपल ज़्यादा ट्राई करना पसंद करते हैं तो सिंपल आप लोग ट्राई कर सकते हैं। और ऐसे मैं मटर मटर भी डाल के बनाती हूँ और मैं ज़्यादातर इसमें मैंने आलू डालती हूँ, तो आज मैं आलू नहीं डाल रही हूँ। तो मैं आलू भर के kachori भी बनाती हूँ। तो आलू भर के kachori आज मैं नहीं बना रही हूँ और मटर मटर मैं नहीं डाल रही हूँ क्योंकि मटर, क्योंकि मैं चना ऑलरेडी बना रही हूँ, क्योंकि kabuli chana की मैं छोले बनाने वाली हूँ।
तो इस वजह से मैं इसमें मटर को नहीं डाल रही हूँ। तभी मैं इसमें जल्दी जल्दी मैं kachori बेल रही हूँ और जल्दी से पका रही हूँ। और जब भी मैं कुछ भी मतलब ऑयल में मतलब तला हुआ चीज़ कोई भी तल के बनाती हूँ ना तो आदित्य ना वो हमेशा घूमते रहता है किचन वगैरह में घूम घूम के देखता है कि कब मुझे खाने को मिलेगा। तो जैसे ही वो बनता है ना तो वो हमेशा बोलता है कि सबसे पहले मुझे देना मुझे देना। तो इसीलिए वो अभी घूम रहा है और मुझे बोल रहा है, लेकिन मैं उसकी तरफ़ ध्यान नहीं दे रही हूँ, क्योंकि अगर वो मैं उधर ध्यान दूँगी तो मेरी कचौरियाँ भी जल जाएगी। तभी मैं जल्दी जल्दी kachori अच्छे से बेल रही हूँ। तो मैं आप लोगों से एक ही चीज़ बोलना चाहती हूँ कि आप लोग प्लीज़ मेरी वीडियो को थोड़ा सा देखते हैं, पसंद आती है। मैं जो भी वीडियो अपलोड करती हूँ आप लोगों को थोड़ी सी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और प्लीज़ लाइक करके मुझे बताइएगा कि मेरी वीडियो कैसी बनी। अगर आप लोग लाइक करेंगे तो मुझे पता चल जाएगा कि हाँ मेरी वीडियो अच्छी बनी है और मेरी मतलब मैं जो खाना वगैरह बनाती हूँ आप लोगों को पसंद आती है। मैं सिंपल और इजी तरीक़ा से बनाती हूँ जिससे कि किसी को बनाने में आसानी हो। ऐसा नहीं है कि कोई भी मतलब किसी को भी ज़्यादा मतलब ये लगे कि इसमें ये सामान नहीं है, वो सामान नहीं, क्योंकि मैं खुद ही लोअर फैमिली से बिलोंग करती हूँ तो मुझे हर एक सामान नहीं हो होती है। तो मैं जितना भी सामान मुझे, मेरे पास रहती है, मेरे घर में रहती है, मैं उसी सामान से खाना बनाती हूँ, उसी चीज़ को ज़्यादा यूज करके बनाती हूँ। तो अभी मैं आप लोगों को दिखाती हूँ, मेरी चना अच्छे से पक चुकी है और इसकी जो जो क्या <laughs> मैं बोलूँ, छिलका जो है ना वो काफ़ी नरम हो चुकी है, जो कि खाने में अब आराम से डाइजेस्ट हो जाएगा। तभी मैं एक एक करके इसमें इससे आलू निकाल रही हूँ, क्योंकि मैं आलू को थोड़ा सा मैश करके डालूँगी, क्योंकि मेरी छोले थोड़े से कम है और मेरी आलू निका, मैं निकाल चुकी हूँ। तो अभी मैं कढ़ाई चढ़ा रही हूँ तो मैं इसमें पूरा इजी तरीक़ा से बना रही हूँ, जिसको बनाना आप लोगों के लिए भी आसान होगा, बहुत इजी तरीक़ा से। तो अभी मेरी ऑयल गर्म हो चुकी है और इसमें मैं थोड़ी सी जीरा डाली हूँ, दो तेज़ पत्ता डाली हूँ और अदरक लहसुन का पेस्ट मैं डाली हूँ। ऐसे आप लोग चाहें तो घिस के इस्तेमाल कर सकते तो मैं आप लोगों को बता दूँ कि मैं घिस के इस्तेमाल नहीं कर सकती। अगर मैं जब भी इस्तेमाल करूँगी तो मैं, मेरी सिस्टर घिस के देगी या आदित्य घिस के देता है तभी मैं बनाती हूँ। घिस के ऐसे मैं घिस नहीं पाती क्योंकि मैं पहले ही आप लोगों को बता दी हूँ कि मैं क्यों नहीं घिसती हूँ। तभी मैं एक चम्मच दो चम्मच धनिया पाउडर डाली हूँ, आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच रेड चिली पाउडर डाली हूँ और थोड़ी सी हल्दी डाली क्योंकि हल्दी मैं पहले ही डाल चुकी थी और मैं इसमें नमक नहीं डाली हूँ, आप लोग देख सकते हैं। तो अभी मेरी मसाले पक चुकी है तो इसमें मैं चने को इसी में डाल दूँगी। और आप जो देख चुके हैं कि इसमें मैं कुछ भी काट के नहीं डाली हूँ, सब मतलब एक ही बार बॉईल करके डायरेक्ट डाल दी हूँ। और आलू जो मैं पकाई थी अलग से निकाल के रखी थी तो उसको भी अभी मैं मैश करके डाल रही हूँ। और इसको मैं प्रॉपर अच्छे से पकाऊंगी, मतलब जितने भी अभी पानी है इसको मैं अच्छे से पका दूँ, मतलब थोड़े से पानी कम होनी चाहिए, इतना पकाऊंगी कि जिससे कि बस ग्रेवी थोड़ी सी कम हो जाए। जी, क्योंकि अभी ग्रेवी थोड़ी सी ज़्यादा है तो अभी मेरी चन छोले पक रही है, तब तक मैं <laughs> बर्तन वगैरह साफ़ कर ली रही, क्योंकि बर्तन ज़्यादा गंदे रह रह जाते हैं ना तो उसके बाद खाने के बाद और भी ज़्यादा गंदा हो जाता है बर्तन, जिस वजह से। तो फाइनली मैं जल्दी जल्दी सबको बर्तन को मैश मतलब बर्तन को अच्छे से मैश चुकी हूँ। तो अब इसको मैं धो रही हूँ, एक एक करके जल्दी से धो लूँगी ताकि मेरी छोले भी बन जाए। kachori तो मैं ऑलरेडी बना के रख ली हूँ और अभी बर्तन को भी मैं साफ़ कर ली रही हूँ। उसके बाद सभी को निकाल के खाने के लिए दूँगी। तो फाइनली मैं बर्तन को वॉश करके छोड़ दी हूँ और अभी मैं चेक करने आई हूँ कि कहीं छोले सट तो नहीं रहे ना। तो ये ये मेरी इजी एंड सिंपल रेसिपी है जिसमें आप लोगों को ना टमाटर भूनने की टेंशन है, ना ही आप लोगों को आलू आलू प्याज भूनने की टेंशन, ना चना को प्रॉपर मसालों के साथ भूनने की टेंशन, कोई टेंशन नहीं है। बस बॉईल करो, थोड़े से पाउडर वाले मसाले यूज करो और उसके बाद इसको डाल दो। और ये इतनी इजी है, इतनी सिंपल है ना, बस बनाने में बस थोड़े से बॉईल होने में टाइम लगेगा, लेकिन इसको बनाने में टाइम नहीं लगेगा क्योंकि मैं ऑलरेडी दो गिलास पानी डाल दी थी ना, एक गिलास पहले डाली थी और एक गिलास चाय में डाल दी थी। इस वजह से मेरी थोड़ी सी मतलब ग्रेवी थोड़ी ज़्यादा बन गई है, तो इसको थोड़ा सा थिकनेस करने के लिए टाइम लग रहा है। ऐसे आप लोग बनाओगे ना तो थर्टी मिनट में अच्छे से बन जाएगी और बिना बिना झंझट के बन जाएगी। तो फाइनली मेरी छोले रेडी हो चुकी है। तो <laughs> मेरे घर में मेरे छोटे वाले भाई आ चुके हैं, तो वो थोड़े से गेट बजा रहा है इस वजह से, तो इसको प्लीज़ आवाज़ आवाज़ आएगी तो इग्नोर कीजिएगा। तो फाइनली मेरी छोले रेडी हो चुकी है और मैं अभी सभी को खाना देने जा रही हूँ। तो I hope मेरी छोले की ये रेसिपी भी आप लोगों को पसंद आई होगी। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट ब्लॉग पे। तो आप सब भी ऐसे ही सिंपल जो आप लोगों को ज़्यादा मेहनत ना करनी हो, वैसे अगर छोला बना, ऐसे छोला बना के खाने का मन हो तो आप लोग ऐसे ही छोला बना के एक बार ट्राई कीजिए। बहुत खाने में बहुत टेस्टी लगी, ऐसा बात नहीं कि मैंने जैसे बनाया है तो आप लोगों को टेस्टी नहीं लगेगी। एक बार ट्राई कीजिए, खाने में बहुत टेस्टी लगेगी और kachori भी बहुत टेस्टी लगेगी। तो फाइनली मैं इसे खाने जा रही हूँ। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट ब्लॉग पे, तब तक के लिए bye bye and take care. और ये मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ कि कितनी मुलायम है। मैं एक हाथ से पकड़ी हूँ और एक हाथ से मैं तोड़ के खा रही हूँ, तो आप सब समझ सकते हैं कि kachori कितनी मुलायम है और कितनी आराम से। तो एक बाइट आप लोग लिए, तो एक बाइट आप लोग खा सकते हैं। Bye bye.